हरे कृष्णा। एक बार धर्मराज युधिष्ठिर ने भगवान श्री कृष्ण से पूछा कि हे जनार्दन, फागुन मास कृष्ण पक्ष की एकादशी का क्या नाम है तथा उसकी विधि विधि एवं महात्म्य क्या है, कृपा करके आप मुझे बताइए। इस पर भगवान श्री कृष्ण ने कहा, एक समय देवर्षि नारद जी ने परमपिता ब्रह्मा जी से कहा, महाराज आप मुझसे फागुन मास कृष्ण पक्ष की एकादशी का विधि कहिए। ब्रह्मा जी ने कहने लगे कि हे नारद, फागुन मास कृष्ण पक्ष की एकादशी का व्रत पुराने तथा नए सभी पापों को नष्ट करने वाला है। इस विजया एकादशी की विधि मैंने आज तक किसी से नहीं कही। यह समस्त मनुष्यों को विजय प्रदान करती है। त्रेता युग में मर्यादा पुरुषोत्तम श्री राम जी को जब चौदह वर्ष का वनवास हो गया, तब वे लक्ष्मण तथा सीता जी सहित पंचवटी में निवास करने लगे। वहाँ पर दुष्ट दुष्ट रावण ने जब सीता जी का हरण किया, तब वह इस समाचार से श्री रामचंद्र जी तथा लक्ष्मण जी अत्यंत व्याकुल हो उठे और सीता माता की खोज में निकल दिए। वन में घूमते घूमते जब मरणासन जटाई के पास पहुँचे तो जटाई ने सीता जी के बारे में बताकर वह स्वर्गलोक को चला गया। आगे जाकर उनकी सुग्रीव से मित्रता हुई और बाली का श्री राम जी ने वध किया और हनुमान जी लंका में जाकर माता सीता जी का पता लगाया और हनुमान जी ने लौटकर सब समाचार श्री रामचंद्र जी को सुनाया। तब श्री रामचंद्र जी ने वानर सेना सुग्रीव और हनुमान जी सहित लंका पर विजय प्राप्त करने हेतु आगे बढ़े। तो आगे श्री रामचंद्र जी ने मगरमच्छ आदि युक्त समुद्र को देखा और लक्ष्मण से कहा कि हे सुमित्रा नंदन, इस सागर में अनेक अगाध जीव जंतु हैं, इसे सुगमता से कैसे पार करें? कुछ हमें रास्ता नहीं दिख रहा है। इस पर लक्ष्मण जी ने कहा कि हे प्रभु, आप आदि पुरुष और आप ही परम पुरुषोत्तम हैं, आपसे कुछ छुपाना असंभव है। इस द्वीप में प्राचीन काल से वक्तालभ्य मुनि रहते हैं। यहाँ से आधा की दूरी पर उनका आश्रम है। उनके पास जाकर इस समस्या का समाधान के बारे में पूछना चाहिए। लक्ष्मण के कथनानुसार श्री रामचंद्र जी ने अपनी पूरी सेना लेकर वक्तालभ्य ऋषि के पास गए और उनको सादर प्रणाम किए। मुनिवर ने उन्हें देखते ही पहचान लिए कि यही परम पुरुषोत्तम श्री राम हैं। अत्यंत आदर पूर्वक उन्होंने पूछा, प्रभु किस कारण यहाँ पर आना हुआ?
इस पर श्री रामचंद्र जी ने कहा कि हे मुनिवर, रावण का संहार करने हेतु हम लंका में जा रहे हैं, कृपया हमें इस सागर को पार करने का कोई उपाय बताइए। इस पर वक्तालभ ऋषि ने बोले कि हे राम, फागुन मास की कृष्ण पक्ष की एकादशी का उत्तम व्रत करने से निश्चय ही आपकी विजय होगी, साथ ही समुद्र को अवश्य ही पार कर लेंगे। इस व्रत की विधि यह है कि दशमी के दिन स्वर्ण चांदी तांबा या मिट्टी का कलश बनाएं। उस कलश को जल से भरकर तथा पांच पल्लो रख वेदी के ऊपर स्थापित करें। उस कलश के नीचे सत अनाज और ऊपर जौ रखें। उस पर भगवान श्री नारायण की स्वर्ण की मूर्ति स्थापित करें या अपनी क्षमता अनुसार कोई भी मूर्ति। एकादशी के दिन स्नान आदि से निवृत्त होकर धूप दीप नैवेद्य नारियल आदि से भगवान की पूजा करें। तत्पश्चात कलश के पास बैठकर भगवान के पवित्र नामों का जप करते हुए दिन व्यतीत करें और रात्रि में उस कलश के पास बैठकर भगवान का या तालाब के किनारे उस कलश की पूजा विधिवत पूजा करके उस कलश को किसी योग्य ब्राह्मण को दान कर दे। राम, यदि तुम पूरे सेना सहित इस व्रत को करोगे तो तुम्हारी विजय अवश्य होगी। ब्रह्मा जी ने कहने लगे कि हे नारद, श्री रामचंद्र जी ने ऋषि के कथनानुसार एकादशी का व्रत किया और उसके प्रभाव से उनको विजय प्राप्त हुई। हे पुत्र, इस व्रत के प्रभाव से मनुष्य को इस जीवन में विजय प्राप्त होती है और दूसरे जन्म में मोक्ष को प्राप्त होता है। इतना कहकर भगवान श्री कृष्ण ने कहा, इस एकादशी का बल पालन करने से वाजपेयी यज्ञ का फल प्राप्त होता है। तो भगवान को एकादशी बहुत प्रिय है, इतनी कि जब अवतार लेकर श्री राम रूप में आए तब स्वयं भी इस व्रत को रखा। तो हमें भी अनेक उनके आदर्शों को पालन करते हुए इस एकादशी का व्रत अवश्य रखना चाहिए, जिससे अधिक से अधिक भगवान के नामों का नाम संकीर्तन करना चाहिए, जिससे हमारे अनर्थ दूर हों और हम भगवान की शरण ग्रहण।